दोस्तों आज हम बात करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ की, extension board. Extension board कभी ना ले, ये हम आज इस वीडियो में देखते हैं। दोस्तों dr gadget चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों हम इस चीज़ को हम सभी पहचानते होंगे, लाइफ में कभी ना कभी हम सभी ने ये लिया होगा और बार-बार लिया होगा क्योंकि ये बार-बार ख़राब हो जाता है। ये extension board जो कि काफ़ी सारे साइज एंड शेप में आता है, इसका काम सिर्फ इतना है कि ये केबल एक प्लग से मल्टी प्लग बना देता है और इसको एक केबल जुड़ा रहता है साथ में, एक डिस्टेंस तक के आप इसको ले जा सकते हैं जहाँ पे आपका वॉल वाला सॉकेट अवेलेबल नहीं हो। तो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम ये आती है, इनमें से एक सॉकेट ख़राब हो जाता है, कभी स्विच ख़राब हो जाता है। ये जो सारे प्लग्स हैं इसमें कुछ फिट नहीं बैठता। जैसे मैं आपको ये दिखाता हूँ, इसमें कोई भी प्लग फिट नहीं बैठता, बहुत ही मुश्किल से एडजस्ट करके इसको चलाना पड़ता है। ये दोस्तों नॉर्मल अडाप्टर है तो ये इसमें रहेगा नहीं, तो ये टच ही नहीं होता इसके इलेक्ट्रिक पोर्शन से, ऐसा ये ढीला रहता है। और अगर आप इसमें दूसरे होल में डालने की कोशिश करें तो ये जाता ही नहीं है। तो ये पता नहीं कौन से साइज़ का ये बनाते हैं, मेरे को बिल्कुल भी आइडिया नहीं है ये क्यों बनाते हैं ऐसा, बट हमारे यहाँ ऐसे प्लग्स होते हैं। ये तो मेटल के होते हैं या तो बहुत ही लो क्वालिटी प्लास्टिक के होते हैं, वो पिघल जाते हैं। तो ये मेटल का है जिससे आपको करंट वगैरह लग सकता है, तो ये बिल्कुल भी सेफ नहीं है। साथ ही इसमें क्वालिटी के नाम पे लिख दिया है fitted with I S I switches. Switch I S I है, बोर्ड I S I mark नहीं है। ये आप समझ सकते हैं कि इसकी क्वालिटी क्या होगी। साथ ही में आप इसका देखें तो जॉइंट यहाँ पे कैसा जॉइंट है ये आप देख सकते हैं, बहुत ही बेकार सी फिटिंग का जॉइंट है। तो दोस्तों ये कोई भी प्रोटेक्शन आपके इक्विपमेंट्स को नहीं देगा। अब आज के ज़माने में ये यूज़ करना बंद कीजिए क्योंकि ये बहुत ही ओल्ड फैशन चीज़ है, ये बिल्कुल भी काम की चीज़ नहीं है। आपको इसी से थोड़ा सा प्राइस ज़्यादा देने पे ऐसी चीज़ मिल जाएगी जो क्वालिटी के साथ साथ देगी आपके सारे इक्विपमेंट्स जो इससे कनेक्टेड हैं उसका प्रोटेक्शन, वो मैं आपको दिखाता हूँ। उसको बोलते हैं दोस्तों surge protector. Surge protector जो है extension board का भी काम करता है क्योंकि इसमें एक्सटेंशन केबल होता है, मल्टीपल सॉकेट्स होते हैं, तो हम उसको मल्टी सॉकेट surge protector बोल सकते हैं। आजकल यूज़ होता है। तो आजकल इंडिया में अच्छी ब्रांड्स के surge protector मिलने लगे हैं। Extension board ना लेके आप ये surge protector लें जो कि आपके ज़्यादा काम आएगा। मेरे हाथ में जो फ़िलहाल अभी है बेल्किन का six surge protector. Surge protector में एक ख़ास बात और है, आजकल इसमें डायरेक्ट यूएसबी के पोर्ट्स भी आते हैं। आप डायरेक्ट अपना फ़ोन टैब का केबल लगा के डायरेक्ट भी आप चार्ज कर सकते हैं 2.4 एम्पियर का। तो ये सारे surge protector के मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ ताकि आप वहाँ से डिटेल देख सकते हैं। इसमें दोस्तों इंटरनेशनल प्लग होता है जिसमें सभी तरह के प्लग ऑलमोस्ट लग जाते हैं इंटरनेशनली जो जो आते हैं। अभी खोलने के बाद इसकी क्वालिटी देखते हैं। इसका एम आर पी चौदह सौ निन्यानवे आपको अमेज़न पे तेरह सौ के अराउंड मिल जाएगा। इसको मैं यहाँ पे खोलता हूँ।
तो दोस्तों Belkin काफ़ी बड़ी कंपनी है, इसके जो है बहुत सारी चीज़ें आती हैं। आईफोन का वायरलेस चार्जर वगैरह बनाता है ये, मोबाइल चार्जर कार में यूज़ करते हैं वो सारी चीज़ें बनाता है। तो देखिए दोस्तों ये काफ़ी स्लिम सा और काफ़ी अच्छी क्वालिटी का दिखने वाला surge protector है। इसकी क्वालिटी सॉलिड लग रही है छूने में और आप खुद देख सकते हैं कितना अच्छा इसका टेक्सचर वगैरह है। यहाँ पे स्विच दिया हुआ है। और दोस्तों प्लग की बात करें तो ये इंटरनेशनल प्लग दिए हुए हैं इसमें छः, तो इसमें देखिए ये आसानी से फिट हो गया है और ये इजीली गिर नहीं रहा है। ये इंटरनेशनल प्लग की जो खासियत होती है। और साथ में दोस्तों अगर आप इसके अंदर देखेंगे तो इसमें हर सॉकेट में शॉक ना लगे इसलिए उसके अंदर डोर बने हैं और इसका साइज़ ऐसा है कि आपका उंगली कभी मेटल को टच नहीं होगा। तो ये सारी चीज़ें प्रोटेक्शन के लिए इसमें दी हुई है। आपके घर में बच्चे हैं या आप अपने लिए भी अच्छी चीज़ लें, थोड़ा महंगा ज़रूर पड़ेगा बट ये आपको काम आएगा। आप जितना ज़्यादा सॉकेट वाला लेंगे उतना लंबा आपको केबल मिलेगा। सिक्स सॉकेट के साथ आपको 6.5 फीट या फिर 2 मीटर का केबल मिलेगा, तो इससे आप एक्सटेंशन की तरह भी इसको यूज़ कर सकते हैं। साथ ही आपके इक्विपमेंट्स को भी बचाएगा। जनरली जो बरसात के समय हमको ये चीज़ का बहुत डर होता है कि हमारा टीवी, फ्रिज या फ़ोन या चार्जर ख़राब हो जाएगा बिजली के डर से, तो ये बिजली से भी उसको बचाता है। इसमें देखिए 420 जूल या 3000 एम्पियर का प्रोटेक्शन है। अगर इतनी बिजली आती है तो ये उसको रोक लेगा, बचा लेगा इक्विपमेंट्स को। 6 एम्पियर का टोटल करंट बह सकता है और 1500 वाट का जो है इसको टोटल लोड ले सकता है। और दोस्तों इसका प्राइस जो है वो अलग-अलग सॉकेट के हिसाब से अलग-अलग है। ये भी अलग-अलग शेप के आते हैं, अलग-अलग सॉकेट नंबर्स के आते हैं। तो जब बिजली गिरती है तो अचानक से काफ़ी ज़्यादा पावर सर्ज हो जाता है और ट्रांसफार्मर वगैरह के प्रॉब्लम से भी ये पावर सर्ज हो सकता है, जिससे कीमती सामान, कीमती इक्विपमेंट्स ख़राब हो सकते हैं। तो ये बहुत ही आज के ज़माने में ज़रूरी है। यहाँ पे इसके डिटेल दिए हुए हैं कि कैसे पावर सर्ज से बचाता है। लॉन्ग टर्म में इससे आपके पैसे बचेंगे, तो इसलिए ये मनी सेवर भी है। दोस्तों अब आप जान गए होंगे कि extension board आज के ज़माने में बिल्कुल ही बेकार है। आप surge protector लें और अपने इक्विपमेंट्स को बचाएं, साथ ही अपने आप को भी बचाएं, क्योंकि ये सेफ है आपके लिए भी और आपके इक्विपमेंट्स के लिए भी। दोस्तों थैंक यू सो मच इस वीडियो को देखने के लिए और अपना समय देने के लिए। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ऐसे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जानने के लिए और काम की चीज़ों के बारे में जानने के लिए। अगले वीडियो में आपसे फिर जल्दी से मिलते हैं। Thank you so much, have a great day, bye bye, take care.